कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूँ गौरव श्रीवास्तव। आप मेरे साथ देख रहे हैं बात_अपने देश_की। दोस्तों, बात_अपने देश_की है, इसलिए चर्चा हमारी होती है तो केवल केवल और देश के मुद्दों पर। हम आते हैं और चर्चा करते हैं देश के उन मुद्दों की जो मुद्दे केवल जनता के हैं, वो मुद्दे जो केवल देश के हैं, वो मुद्दे जो आम सरोकार से जुड़े हुए हैं, वो मुद्दे जो जीविका से जुड़े हुए हैं, वो मुद्दे जिनका आम आदमी की जिंदगी से बहुत बड़ा संबंध है। ये वो मुद्दे नहीं है जिनका संबंध किसी राजनीतिक पार्टी से है, किसी प्रशासन से है, किसी शासन से है, किसी सत्ता से है। क्योंकि मेरा मानना है कि देश केवल केवल जनता का है और जनता ही जब जुड़ती है तब देश बनता है। हिंदुस्तान बहुत बड़ा देश है और बहुत बड़ा लोकतंत्र है, पर इस लोकतंत्र में तमाम ऐसी ज़रूरतें हैं, तमाम ऐसे मामले हैं जिन पर कोई ध्यान नहीं दिया जाता। चाहे मामले जीविका के हो, चाहे मामले स्वास्थ्य के हों, चाहे मामले शिक्षा के हों और चाहे मामले आम ज़रूरतों से जुड़े हों, केवल यहाँ पर होती हैं तो होती हैं तो सिर्फ बातें। और बातें भी सिर्फ इसलिए होती हैं क्योंकि आम जनता के मुद्दों की कोई बात ही करना नहीं चाहता। जब चुनाव होते हैं तो रैलियां होती हैं और जब सरकार बन जाती है तो योजनाएं बनती हैं, पर उन योजनाओं का क्रियान्वयन कितना हो रहा है, समीक्षा कैसी हो रही है, अनुपालन कैसा हो रहा है, कोई नहीं जानता। यहां पर हर बात के लिए अधिनियम बनते हैं, कानून बनते हैं, पर कोई भी गवर्नमेंट, कोई भी सरकार ये नहीं सोचती कि उस कानून का अनुपालन कैसे हो रहा है, उसकी समीक्षा हो रही है कि नहीं हो रही है, उसको लोग पालन कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। कहीं उन कानूनों की आड़ में आम जनता की शोषण तो नहीं हो रहा है, आम जनता पीड़ित तो नहीं है, वो उनका पालन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ये कोई नहीं जानना चाहता। पर सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि अगर हम आज नहीं चेतेंगे तो हम कब चेतेंगे। हम लगातार बात करते हैं बड़ी-बड़ी बात की। यह हमारा देश है, यहाँ लोकतंत्र के हिसाब से सिर्फ बातें होती हैं। यहाँ कानून केवल अपराधी को सजा देने के लिए काम आते हैं और अन्य स्तरों पर केवल मामलों में उड़ाई जाती है तो कानून की केवल धज्जियां और सिर्फ धज्जियां। चलो आपको बता ही दूं आपको कुछ कानूनों और नियमों के बारे में। तो सबसे पहले अगर धज्जियां उड़ती है तो उड़ती है प्रदूषण वाले मुद्दे पर।
आदमी बताता है प्रदूषण है, कोर्ट आदेश देता है, पटाखे जलाए जाते हैं, पराली जलाई जाती है, अवैध निर्माण होते हैं, जिसके चलते प्रदूषण का स्तर बढ़ता रहता है, कोई सुनवाई नहीं होती। दूसरी बात यह है कि अगर ऐसे तमाम जनहित के मामले आप देखें जहां कोर्ट के लगातार आदेशों की अवहेलना होती है, पर यहां पर अवहेलना ही होती रहती है, अनुपालन कहीं नजर नहीं आता। तो ये तो रहे मामले जनहित के, पर इसके अलावा भी अगर कोई मामला है तो वो है आपकी आम जीविका, जो जुड़ा हुआ है आपकी आम जीविका से। अगर आप आम जीविका को नहीं समझेंगे तो आपका जीवन यापन कैसे होगा, ये अपने आप में एक प्रश्न होता है। पर यहाँ पर आम जनता से जुड़े मामले का या जीविका से जुड़े मामले का कोई भी संज्ञान नहीं लेता है, ना किसी को दर्द है आम जनता का, और होगा भी क्यों? कहा भी गया ना, जाके पाओ ना, जाके पाओ ना फटी विवाही, वो का जाने पीर पराई। यानी जिसके पाँव में कभी विवाही ना फटी हो, वो पीर, उसको क्या पता होगा कि दर्द क्या होता है। यानी जिसको कभी गरीबी का दर्द ही नहीं हुआ, तकलीफ ही नहीं हुई, वो क्या समझेगा गरीबी में किस तरह लोग अपना जीवन बसर करते हैं। आज हम उस मुद्दे की बात कर रहे हैं जिसका सीधा संबंध आपकी जिंदगी से ऐसे जुड़ा हुआ है। अगर आप जीवन जीना चाहते हैं तो उसके लिए आपका वेतनमान अच्छा होना चाहिए, उसके बिना काम नहीं चलेगा। वो आज के समय में पैसे के बिना कुछ नहीं मिलता। और आज पैसे के लिए किस तरह से आम आदमी का शोषण हो रहा है वो आ, आप लोग देख ही सकते हैं, जिसके लिए आपको बहुत दूर नहीं जाना होगा। इसके पीड़ित लोग आपको अपने ही कार्यक्षेत्र में मिल जाएंगे और, और हो सकता है कि खुद आप इस शोषण के शिकार हों। हम बात कर रहे हैं श्रम अधिनियम 1948 की और मजदूरी के काम वेतनमान की। आपको बता दें, अगर आज सरकारी मनरेगा की न्यूनतम मजदूरी की बात करें तो न्यूनतम मजदूरी मिलती है महज एक सौ नब्बे रुपए से लेकर तीन सौ नब्बे रुपए, तीन सौ नौ रुपए। यानी ये मान के चलिए कि आपको 6000 से लेकर 9000 तक न्यूनतम मनरेगा की मजदूरी मिलती है। बिहार में 190 है तो कहीं उत्तर प्रदेश में जाके तीन सौ नौ रुपए या कहीं जाके कुछ और, यानी न्यूनतम एक सौ नब्बे रुपए और अधिकतम तीन सौ नौ रुपए। यानी न्यूनतम आपको मिलेगा लगभग लगभग अंठावन सौ रुपए और अधिकतम मिलेगा आपको नौ हजार के लगभग लगभग। और वो भी ये गारंटी नहीं है कि आपको तीन सौ पैंसठ दिन मिले, उसमें भी एक गारंटी दी गई है कि आपको सौ दिन की मजदूरी मिलेगी, सौ दिन का काम आपको मिलेगा, उसके बाद बाकी दो सौ पैंसठ दिन आपको काम मिलेगा नहीं मिलेगा ये बात कोई नहीं जानता। पर इस बात के अलग हम लगातार इस बात को लेकर खुश रहते हैं कि मनरेगा की मजदूरी मिल रही है। अब बताइए, जिस देश में महंगाई चरम पर है, वहां इतने काम इतने वेतनमान में कोई कैसे परिवार चला सकता है, कैसे उसके बच्चे उच्च शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं और कैसे वो परिवार समाज में स्वाभिमान के साथ जी सकता है।
अगर हम केंद्र सरकार की मजदूरी की बात कर लें तो ये आंकड़े सत्रह हज़ार से तेईस हज़ार तक हैं। यानी जो लोग केंद्र सरकार के उपक्रमों में संविदा पर काम कर रहे हैं उनको ये मिलता है। पर सबसे दिलचस्प बात इसमें है कि इसमें भी बड़ी कहानी है, यानी जो वेतन बताया जाता है वो मिलता भी नहीं, उसे भी आउटसोर्स कंपनियां कमीशन के तौर पे खा जाती हैं। पर अगर हम अपने देश की सबसे आबादी वाले प्रदेश की बात करें, यानी उत्तर प्रदेश की बात करें, तो यहाँ भी हालत गंभीर ही है। यहाँ पर जो एक नॉन स्किल्ड होता है, श्रमिक होता है, उसको नौ हज़ार के लगभग रुपए मिलते हैं। अर्धकुशल होता है उसको ग्यारह हज़ार, दस हज़ार के लगभग मिलते हैं, और जो कुशल है, स्किल्ड है, उसको बारह हज़ार के लगभग वेतनमान मिलता है। पर सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है, जो मजदूर आठ घंटे काम करता है, न्यूनतम चार सौ रुपये मजदूरी लेता है, वो मिस्त्री जो स्किल्ड होता है वो आठ घंटे काम करता है और पाँच सौ सात सौ रुपये लेता है, वो लोग बिना अधिनियम के मतलब भर उनको पैसा मिल जाता है। पर जो लोग अधिनियम के अंतर्गत हैं, पढ़े लिखे हैं, वो अलग अलग प्राइवेट संस्थानों में काम करके अपने आप का शोषण करवा रहे हैं। उनकी अगर हम पेमेंट की बात करें, वेतनमान की बात करें, कहीं छः हज़ार, कहीं सात हज़ार, कहीं बहुत अधिकतम हुआ तो आठ हज़ार और ज़्यादा अधिकतम हुआ तो नौ हज़ार। पर साल अगर महीने की बात करें तो उनको दस से बारह घंटे प्रतिदिन काम करना पड़ता है और मजदूरी मिलती है छः, सात, आठ। और किसी भी निजी संस्थान में उनकी कोई सुनवाई नहीं होती, होता है तो केवल शोषण, क्योंकि बेरोजगारी चलते वो इंसान कम वेतनमान में ही काम करने को तैयार हो जाता है, कोई चारा भी नहीं होता। बड़े बड़े मालिक हैं, वेतन छोटा छोटा, और विरोध करने पर उनको नौकरी से ही निकाल दिया जाता है। और आप ही बताइए, ऐसे मनचले लोगों को यानी मालिकों पर कार्रवाई कब होगी? कब उन लोगों को उनके हक की मजदूरी मिलेगी? अब तक ना सरकार ने इसका कोई निराकरण किया है, केवल कागजों में ही सैलरी दिखाई जाती है और हाथ में मिलती कुछ और है। कब तक लोगों का शोषण होता रहेगा? लोगों को पैसे, कम पैसे में घिसट घिसट कर अपना जीवन यापन करना पड़ेगा। सरकार इसके लिए कब नीति बनाएगी? कब आम आदमी और गरीब को एक स्वाभिमान पूर्ण जीवन जीने का एक रास्ता मिल सकेगा? किसी को नहीं पता। कब इस दिशा में काम होगा, कब शोषण बंद होगा, कब लोग सुखी जीवन जिएंगे, कब इन लोगों पर शोषण करने वाले लोगों पर कार्रवाई होगी, किसी को नहीं पता। पर सबसे बड़ी बात यह है कि अगर हमको नहीं पता है तो क्यों नहीं पता? तमाम कानून बनाए जाते, तमाम चीजें बनाई जाती, तमाम अधिनियम बनाए जाते हैं। अभी भी एक कानून जो पिछले साल बनना था, जो अप्रैल में आया था, कहा गया था कि अब जो न्यूनतम समय होगा वो समय होगा, आपको किसी संस्थान में काम कर रहे हैं तो आपको आठ की जगह बारह घंटे काम करना पड़ेगा और ये काम आपको महज चार दिन करना पड़ेगा, तीन दिन आपको छुट्टी दी जाएगी। यानी कि अगर आप काम करते हैं तो आप बारह घंटे काम करिए और तीन दिन आपको छुट्टी मिलेगी, क्योंकि एक साप्ताहिक अवकाश की हमेशा बात होती है। पर यह कानून भी बनते बनते रह गया, इसकी प्रक्रिया चल रही है। अब 2022 में कानून बनता है नहीं बनता पता नहीं।
और निजी संस्थानों की बात करें तो वहां भी छुट्टी कितनी मिलती है, क्या गाइडलाइंस है, कोई फॉलो नहीं करता। श्रम मंत्रालय भी लगातार बातें करता है, न्यूनतम मजदूरी तय की जाती है और पीसा जाता है तो केवल गरीब और दुर्बल आय वर्ग जो मध्यम एवं छोटे मोटे संस्थानों में काम करते हैं और महज छह से सात हजार, आठ हजार की जो सैलरी है, जो वेतनमान है, उस पर जीवन यापन करने को मजबूर है, क्योंकि जो श्रम मंत्रालय के अधिनियम की जो गाइडलाइंस हैं उनको पालन नहीं करने का छोटे मोटे संस्थानों के मालिकों ने बीड़ा उठा रखा है। देते कुछ है, दिखाते कुछ है। संविदा कर्मियों की तमाम बातें होती हैं, बताया जाता है कि उनको अठारह हजार मिलेंगे, पच्चीस हजार मिलेंगे, तीस हजार मिलेंगे, पर जारी उनको कुछ और होता है। बाकी की आउटसोर्सेस कंपनियां कमीशन के रूप में खा जाती हैं, जो उनको ठेके पर लेती हैं और ठेके पर उनसे काम करवाती हैं। तो यहाँ जेब तो भर रही है, पर सबसे बड़ी बात यह है कि भर उन्हीं की रही है जो कि पहले से ही पहले से ही संतुष्ट है, पहले से ही सक्षम है। आज भी वेतनमान के नाम पर केवल लोगों का शोषण ही होता है। आज लोग परेशान हैं, केवल वेतन बताया जाता है, मिलता कितना है सबको पता है। न्यूनतम मजदूरी तय होने के बावजूद वेतन कम मिलता है, यानी न्यूनतम मजदूरी जो तय है उसके भी लोग पालन नहीं करते हैं, उसके अलावा भी बहुत कम वेतन है जो लोगों को मिलता है। निजी संस्थानों में खास तौर से न्यूनतम वेतन दिया जाता है और अगर विरोध करते हैं तो आपको नौकरी से निकाल दिया जाता है, क्योंकि आदमी कम वेतन में काम करने पर मजबूर है। और सरकार केवल और केवल कानून बनाकर इसकी खाना पूर्ति करती नजर आती है कि हमें अधिनियम बना दिया, कानून बना दिया, पालन हो अथवा ना हो। और सबसे बड़ी बात है कि अगर कानून बन गया है तो उनकी पालनों की समीक्षा कोई नहीं करता, ना समीक्षा होती है और ना अनुपालन का पता चलता है। केवल बात होती है तो केवल होती है कि गरीबों को हम आगे बढ़ा रहे हैं, विकास की धारा में लेके आ रहे हैं, गरीबों का सम्मान है, गरीबों को हम आगे बढ़ा रहे हैं, गरीबी खत्म कर रहे हैं, पर ना गरीबी खत्म होगी, क्योंकि जब तक गाइडलाइंस ऐसी नहीं होगी, नीति ऐसी नहीं होगी, योजना ऐसी नहीं लाई जाएगी, तब तक गरीब गरीब ही बना रहेगा। क्योंकि अगर गरीबी खत्म करना है तो तमाम उन संसाधनों को, तमाम उन नियमों को हमको सुधारना होगा, उनकी समीक्षा करनी होगी, इनके क्रियान्वयन करना होगा, तभी आम आदमी जो गरीबी तबके में है वो जीने को सोच सकेगा। कैसे स्वाभिमानपूर्ण जीवन आदमी जिएगा? हम चर्चा करते हैं बड़ी बड़ी कि आज हम ऐसा करेंगे, आज हम वैसा करेंगे, आज हम इस तरह के एक नियम कायदे लेकर आएंगे कि आम जनता जो है वो गरीबी की जो जन्म जी रही है वो कुछ एक आदर्श स्वाभिमानपूर्ण जीवन जी सके। पर यहाँ पर केवल बातें होती हैं। और हम लेबर लॉ की बात करें तो यहाँ लेबर लॉ के नाम पे केवल केवल अधिनियम बने हैं, तमाम अधिनियम बन जाएंगे, तमाम गाइडलाइंस हैं, पर वो पालन कितनी हो रही है? क्या किसी सरकार ने ये सोचा अगर प्राइवेटीकरण हो रहा है, अगर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, वो कितने लोग रखे हुए है, कितना वेतन दे रही है, क्या किसी ने इसका अनुपालन की समीक्षा की? नहीं की। ना की है और ना कोई करना चाहता है, क्योंकि सब अपना पल्ला झाड़ते हैं और पिस्ता और पिस्ता केवल क्यों है, जो आदमी का शोषण हो रहा है, जो वहां काम कर रहा है। जो आदमी स्किल्ड है, आईआईटीएन है, बड़ा पढ़ा लिखा आदमी है, उसको नौकरी मिल जाती है, लाखों लोगों का, लाखों रुपए का उसका पैकेज होता है, वो काम करता रहता है। पर जो लोग जिनके बच्चे एक कम पैसे के कारण उच्च शिक्षा ग्रहण नहीं कर पाते हैं, आगे नहीं बढ़ पाते हैं और केवल केवल एक समय सीमा के तहत बारहवीं पास करते हैं और कुछ तरह संघर्ष करते करते ग्रेजुएट हो जाते हैं, क्या उनको जीवन का जीने का हक नहीं है? क्या उनको जीवन में आगे बढ़ने का हक नहीं है? उनके लिए भी एक न्यूनतम मजदूरी तय होनी चाहिए। जैसे आज जो मजदूर होते हैं वो अपनी न्यूनतम मजदूरी खुद तय कर लेते हैं कि हाँ आज का रेट हमारा 400 है और 400 रेट चलता रहता है। कहीं भी आप जाएंगे हर शहर में एक अलग रेट लिस्ट है उनकी कि मिस्त्री हमारा इतना लेगा और मजदूर हमारा इतना लेगा, आप काम कराइए और 8 घंटा पूरे होने पर वो चले जाते हैं। वो स्थायी नहीं होते, वो अस्थायी होते हैं। उनके कोई स्थायी नहीं होते हैं कि उनको काम ही करना है, उनका काम हुआ वो पैसे लेते हैं और चले जाते हैं। कहते हैं ना कि उनका कोई ऊपर कोई अधिनियम लागू नहीं होता, इसलिए वे सुखी हैं, संतुष्ट हैं। पर यहां पर हम उन लोगों की बात कर रहे हैं जिनकी बात कोई करना नहीं चाहता। वो ये लोग हैं जो 6 से 7 हजार, 8 हजार, 9 हजार रुपए में 10 से 12 घंटे काम करने को मजबूर हैं, जिनकी एक मजदूरी तय है, कम मजदूरी मिलती है, काम करते हैं, शोषण होता है और लगातार एक ऐसा जीवन जीते हैं जिसकी वो लोग कल्पना भी नहीं करते। अवकाश भी नहीं दिया जाता है और लगातार ड्यूटी कराई जाती है, लगातार उनसे काम कराया जाता है, क्योंकि बेरोजगारी के चलते वो काम करने पर मजबूर हैं, महंगाई के चलते वो काम करने को मजबूर हैं। अगर काम नहीं करेंगे तो खाएंगे क्या? और ऐसे ही लोगों को जो निजी और छोटे मोटे संस्थान है वो ढूंढते हैं। बात की जाती है बड़ी बड़ी, क्या काम करेंगे क्या करेंगे, तनख्वाह आपको इतनी मिलेगी। क्या आपने सोचा है कभी कि उतनी कम तनख्वाह में वो अपना गुजर बसर कैसे करेगा? अगर बाहर का है तो कैसे किराया देगा? अगर बच्चे हैं तो कैसे पढ़ा सकेगा? अगर खाना खाना तो खाना कैसे खाएगा? अगर स्वस्थ जीवन जीना है तो कैसे जिएगा? और अगर हम अपने आप को आगे बढ़ाना है, कुछ बचाना है, बचत करनी है तो कैसे करेगा अगर इतने कम पैसा उसको दिया जाएगा? संस्थान केवल खून चूसते हैं पीड़ित का, उसका काम लेते हैं और उसको वेतनमान के नाम पर देते हैं कुछ पैसे, कुछ रुपए। गाइडलाइन कोई फॉलो नहीं होती, सिर्फ बातें होती हैं।
स्किल्ड की, नॉन स्किल्ड की और हायर स्किल्ड की। पर जो हायर स्किल्ड है, बेहतर पढ़ा लिखा है, उसको तो अच्छे पैकेज मिल ही जाते हैं और वो गिनती में कुछ ही है, ज़्यादा नहीं है। पर जो देश की ऐसी आबादी है जो 70 से 80 परसेंट है, जो प्रॉपर स्किल्ड नहीं है, जो कम पैसे के चलते उच्च शिक्षा को प्राप्त नहीं कर पाई है, क्या उसको जीवन जीने का हक नहीं है? क्या उसको लिए ऐसा नहीं हो सकता है कि ऐसी व्यवस्था बनाई जाए तो कम से कम उसको वो मजदूरी मिले, वो वेतनमान मिले जिसमें वो कम से कम स्वाभिमान से अपने परिवार का गुजर बसर कर सके, अपनी जीविका को चला सके। हम बातें करते हैं कौशल विकास की, हम बातें करते हैं मनरेगा की, हम बातें करते हैं स्वयं सहायता समूह की, पर हम बात ये क्यों नहीं करते कि प्राइवेटकरण में जो लोग प्राइवेट कंपनियों में काम करते हैं, प्राइवेट संस्थानों में काम करते हैं, उनका वेतनमान कितना होना चाहिए? क्या इसकी जिम्मेदारी गवर्नमेंट की नहीं है? क्या केवल लेबर लॉ लाकर हमने अपनी खाना पूर्ति कर ली है? कितना मिलता है? आप जाके देख सकते हैं, आप मालूम कर सकते हैं, किसी भी संस्थान में जाके आप मालूम कर सकते हैं कि लोगों को क्या पैसा मिलता है। लोग बैठे रहते हैं, लोग काम करते रहते हैं, पर अगर आप उनकी तनख्वाह पूछेंगे, उनका वेतनमान पूछेंगे तो आपको भी स्वयं में तकलीफ होगी कि इतनी कम तनख्वाह में इतना काम कर रहा है, इतने घंटे अपने संस्थान को दे रहा है और संस्थान उसका केवल पैसे के नाम पर शोषण कर रहा है। क्योंकि यहाँ पर शोषण केवल संस्था नहीं कर रही है, यहाँ पर शोषण कर रहा है हमारा समाज, यहाँ शोषण कर रहा है हमारी सरकार, हमारा शोषण कर रहा है हमारे नियम, और हमारा शोषण कर रहा है हमारा लोकतंत्र। जब लोकतंत्र की हम बात करते हैं, उसी लोकतंत्र में ऐसे कानूनों के अनुपालन क्यों नहीं कराया जाता, ऐसे कानून अधिनियम क्यों नहीं बनाए जाते कि आम आदमी को भी एक ठीक ठाक वेतन मिले। अगर महंगाई की दर में एक अमीर जूझता है, एक मध्यम जूझता है, तो एक गरीब भी जूझता है, और महंगाई सब पर बराबर से लागू होती है। तो जब महंगाई सब पर बराबर से लागू होती है, टैक्स सब पर बराबर से लागू होते हैं, कर सब पर बराबर से लागू होते हैं, गाइडलाइन सब पर बराबर से लागू होती है, तो वेतनमान में भी सब पर बराबरी क्यों नहीं की जाती है? उन लोगों को भी एक ठीक ठाक वेतन क्यों नहीं मिलता है जिसके वो हकदार हैं? मैं नहीं बोलता कि उनके पैकेज लाखों में हों, पर जिस पैकेज के लायक हैं या जिस तनख्वाह के वो लायक हैं, जिस तनख्वाह में एक परिवार चलाया जा सकता है आसानी से, बिना किसी बड़े संघर्ष से, एक सिंपल लाइफ लाइफ एक आदर्श जीवन जिया जा सकता है, एक साधारण परिवार अपना आप को गुजर बसर कर सकता है, तो ऐसे कानून की बात क्यों नहीं की जाती है, कि ऐसे वेतनमान की बात क्यों नहीं की जाती है, ऐसा वेतनमान लागू क्यों नहीं किया जाता है कि आपको ऐसा वेतनमान लागू करना पड़ेगा।
औद्योगिक विकास हो, चाहे दुकान हो, चाहे संस्था हो, चाहे शोरूम हो, चाहे रियल एस्टेट कंपनियाँ हो और चाहे सिक्योरिटी एजेंसी हो, सब जगह बताया कुछ जाता है, मिलता कुछ है। चार्ज कुछ करते हैं, देते कुछ हैं। बारह बारह घंटे की ड्यूटियाँ होती हैं और महज सात से आठ हजार रुपए दिया जाता है बारह घंटे की ड्यूटी का। यह सिस्टम हमारे देश में चल रहा है, क्योंकि जो मन चले मालिक है उनको पता है कि हमारे साथ कोई कार्रवाई नहीं होनी है, क्योंकि लिखित रूप से हमारे पास ये डाटा है कि हमने उस इंसान को जो हमारे साथ काम करता, हमारे लिए काम करता है, उसको बारह से पंद्रह हजार रुपये हम दे रहे हैं, पर उसको मिलता कितना है? आठ हजार रुपये। बाकी सब खाया जाता है कमीशन, और जो उसके मालिक है, जो उसकी एजेंसी है, वो पैसा ले लेती है। क्योंकि कानून हमारे यहाँ केवल और केवल अपराध के लिए बनाए जाते हैं, अपराध को कंट्रोल करने के लिए बनाए जाते हैं, बोलने के लिए बनाए जाते हैं, उन तमाम उन बातों के लिए बनाए जाते हैं कि जिनके लिए आम गवर्नमेंट जिम्मेदार नहीं होती। पर यहां पर सबसे बड़ी बात यह है कि अगर हम इन कानूनों की समीक्षा क्यों नहीं करेंगे, तब तक इन कानूनों का कोई उचित लाभ नहीं होगा, प्रभाव नहीं पड़ेगा। दोस्तों, आज मेरा इस मुद्दे को उठाने का केवल एक ही निर्णय रहा है, एक ही मकसद रहा है कि जो लोग प्राइवेटीकरण के चक्कर में, मैं यहाँ निजीकरण की उनकी बात नहीं कर रहा हूं जो कंपनियां निजी हो रही हैं, मैं यहाँ निजीकरण की वहां की बात कर रहा हूं कि निजी संस्थानों में, निजी कंपनियों में जो लोग काम कर रहे हैं उनका कम वेतनमान में शोषण हो रहा है। लेबर लॉ बनाया गया है, अधिनियम बनाया गया है, तमाम बातें होती है, फिर क्यों उनसे एक कम वेतनमान पे दस से बारह घंटे ड्यूटी कराई जाती है, उनसे काम क्यों लिया जाता है? अगर वो विरोध करते हैं तो उनको निकाल दिया जाता है। फर्म रहती है, चाहे प्राइवेट लिमिटेड कंपनियाँ हो, एक डाटा रहता है और उसमें साइन कराते हैं और उस डाटे के हिसाब से लेबर विभाग चलता रहता है, चलता रहता है, चलता रहता है। पर यहाँ पर दुर्दशा केवल होती है, वो होती है एक न्यूनतम मजदूरी वाले इंसान की, उसके परिवार की। वो कैसे, किस विभीषिका में अपने परिवार को चलाता है, किस स्थिति में अपने परिवार का गुजर बसर कर रहा है, ये किसी को नहीं पता। हम बात करते हैं दुर्बल आय वर्ग की, कि दुर्बल आय वर्ग, दुर्बल आय वर्ग क्या होता है? दुर्बल आय वर्ग है इसी प्रकार की व्यवस्थाओं से जन्मे हुए वो वर्ग है जो अब तक दुर्बल आय में ही है, क्योंकि उसको वो पैसा ही नहीं मिलता है कि वो मध्यम वर्ग में आ सके, विकास की मुख्य धारा में आ सके, समाज में स्वाभिमानपूर्ण जीवन जी सके। इसलिए वो अब तक दुर्बल आय वर्ग ही बना रहता है। हालाँकि तमाम लोग ऐसे भी हैं जो मध्यम वर्ग, उच्च वर्ग होने के बावजूद दुर्बल आय वर्ग में आकर तमाम योजनाओं का लाभ लेते हैं, पर दुर्बल आय वर्ग में कितनी योजनाओं का आदमी को पहुँचती है वो सबको पता है।
पर दुर्बल आय वर्ग दुर्बल ही क्यों रह जाता है, ये अपने आप में एक यक्ष प्रश्न है। वो रो क्यों जाता है? क्योंकि आज तक उनकी मजदूरी ही तय नहीं हो पाती है कि उनसे कितना काम कराया जाता है। जो लोग स्वरोजगार करते हैं वो तो अपने आप को सक्षम करते जा रहे हैं और दुर्बल आय वर्ग से बढ़ के मध्यम वर्ग तक पहुंच रहे हैं। पर जो लोग जिनके पास पूंजी नहीं है, व्यवस्थाएं नहीं है, या जो लोग स्किल्ड नहीं है, पढ़े लिखे नहीं है, उनके लिए तो कुछ प्रयास करना होगा। अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से मैं तमाम उन लोगों से बात करना चाहता हूं, तमाम सरकार से और तमाम ऐसे अधिकारियों से कहना चाहता हूं कि कम से कम जो लेबर लॉ बना है, जो श्रम अधिनियम बना है, या जो हम गाइडलाइंस बना रहे हैं, उनका अनुपालन ठीक हो रहा है कि नहीं हो रहा है। कहीं किसी आदमी को छह हजार में तो नहीं कमा काम कराया जा रहा है, किसी किसी इंसान को दस हजार में बारह घंटे ड्यूटी तो नहीं कराई जा रही है, कहीं बाल श्रम तो नहीं हो रहा है कि दिखा रहा है कि हमारे यहाँ पुरुष काम कर रहे हैं, महिलाएं काम कर रही हैं, हो सकता है वहां बच्चे काम कर रहे हों जो महज चार से पांच हजार रुपए में काम करते हैं। और ऐसे यहाँ पर मामले पूरे उत्तर प्रदेश क्या पूरे देश में है। इन मामलों से पूरा देश भरा हुआ है। ये बात केवल प्रदेश उत्तर प्रदेश की नहीं है, मध्य प्रदेश, बिहार और तमाम राजस्थान, पंजाब, तमाम ऐसे राज्य आप ले लीजिए जहां पर न्यूनतम मजदूरी के नाम पर लोगों को ठगा जा रहा है, लोगों का शोषण किया जा रहा है, लोग एक खराब जीवन जीने पर मजबूर हैं। ना उनका स्वास्थ्य बेहतर होता है, ना उनकी शिक्षा बेहतर होती है और ना उनका एक रहन सहन होता है वो बेहतर होता है, क्योंकि आज भी हमारे देश में कानूनों की केवल धज्जियां उड़ाई जाती हैं। कानूनों का अगर अनुपालन हो, समीक्षा हो, तो आम आदमी भी एक न्यूनतम मजदूरी के साथ एक अच्छा जीवन बसर कर सके। और मेरा तमाम सरकार से और तमाम अधिकारियों से और तमाम कानूनों के शिक्षाविदों से, कानूनविदों से ये निवेदन है कि ऐसे कानून भी लाएं कि आम जनता या आम जनता के गरीब लोग हैं, दुर्बल आय वर्ग लोग हैं, वो भी दुर्बल आय वर्ग से मध्यम वर्ग वर्ग में आ सके और एक अल्प आय वर्ग से खत्म होकर आय वर्ग में आ सके और दुर्बल आय वर्ग वर्ग का जो शब्द है वो हमारे देश से समाप्त हो सके, तभी हमारे देश के लोग हैं मुख्य धारा में आ सकेंगे और तभी हमारे देश का हर नागरिक बोल सक-, बोल सकेगा कि हाँ, हम भारतीय हैं और भारतीय होने के साथ एक अच्छा जीवन जीते नजर आते हैं। तो आज की चर्चा में इतना हुई, पर अगले बार फिर किसी मुद्दे के साथ होगी मुलाकात। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।